नमस्कार दोस्तों, एक नई उर्जा, एक नए उस्सा और एक नई सीरीज के साथ हम फिर से आजिर हैं लंबे समय से चैनल पर कोई वीडियो ना अप्लोड होने का हमें खेद है इस नई सीरीज में हम फिजिकल एउक्रेशन से रिलेटेड हर टॉपिक के मिनिमम हंड़ेट क्वेस्चन करेंगे जो हमारे आने वाले DSSB, UPTGT, MPSET जैसे एक्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टन्ट है तो मीन्द है आप इस सीरीज के साथ भी अपना प्यार बनाए रखेंगे और इस सीरीज के वीडियो को ज़्यादा श्यादा शेयर करेंगे और लाइक करेंगे तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल फिजिकल एउक्रेशन इस्टेडी हब में अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें ताकि हमारी हर आनली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके तो चलिए दोस्तों इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं तो इसका सही अंसर है ओप्शन B व्यक्तिका स्वास्थिका विकास होता है नेक्स्ट तो इसके ओप्शन है यथार्टवाद, उप्योगितावाद, आदर्शवाद या उप्योग सभी तो इसमें हमको बताना है जो साथ इच्छा है उसकी फिलोस्फी यानि वो किस दर्शन से रिलेट करती है तो इसका सही अंसर है ओप्शन B उप्योगितावाद साइक सिच्छा उप्योगितावाद यानि pragmatism से belong करती है या relate करती है यह बहुत important questions है इनको आप याद रखेगा हो सकता है कुछ questions आपको लगें कि हमको आते हैं यह हर बार वह repeat होते हैं लेकिन यह सारे questions बहुत important है next निम लिखित में से किसने मसाल को Athens Olympic खेलों के इस्थल तक ले जाने की प्रथा सुरू की who among the following started the practice of carrying the torch to the venue of the Athens Olympic Games तो इसके option है Adolf Hitler, King George, Plato या Arasthu तो इसका सही answer है option है Adolf Hitler मसाल को Athens Olympic खेलों के इस्थल तक ले जाने की प्रथा Adolf Hitler के टाइम पे सुरू की गई थी next Olympic धज की बनावट निम लिखित में से एक किस प्रकार की होती है what is the structure of Olympic flag तो इसके option है बिना किनारे वाली सफेद प्रष्टिका और केंदर में Olympic प्रतीक काला किनारे वाली सफेद प्रष्टिका और केंदर में Olympic प्रतीक बिना किनारे वाली पीली प्रतीका और सिखर के दाय कोने में Olympic प्रतीक या फिर बिना किनारा वाली धूशर प्रतीका और केंदर में Olympic प्रतीक तो इसको बताना है कि जो Olympic का धज होता है तो आप सभी ने देखा होगा white color का होता है और center में olympic का प्रतीक होता है तो इसका सही answer है option A बिना किनारावाली सफेद प्रिष्टिका और केंदर में olympic प्रतीक next प्रतम olympic खेल किसके नियंतरण में खेले गए under whose control were the first olympic games played जो पहले olympic game हुए थे उस समय वो game किसके नियंतरण में हुए थे देखे DSSV में इस तरीके के questions सी पूछे जाते हैं घुमा के थोड़े से जो आपको confuse कर दें तो इसलिए ये questions आपके लिए बहुत important है तो इसके option है King George Dutty, King George Pratham, Theodosis या Martin Luther King तो इसका सही answer है option B King George Pratham ठीक है King George Pratham के नियंतरण में first olympic games हुए थे next question number 6 प्रतम आदनिक olympic खेलो के सम्मंद में निम्लिखित में से कौन सा कथन सकते हैं which of the following statement is true regarding the first modern olympic games तो इसके option है सारे प्रतिभागी सदस से महिलाएं थी, सारे प्रतिभागी सदस से ग्रीक थे, सारे प्रतिभागी सदस से पुरुस थे या सारे प्रतिभागी रोमन थे तो इसका सही answer है option C सारे प्रतिभागी सदस से पुरुस थे जो पहले modern Olympic Games हुए थे जो Athens में 1896 में हुए थे इसमें 14 countries के लाडियों ने participate किया था जो कि सारे के सारे men यानी पुरुस थे Next उलम्पिया में खेले गए Olympic खेलों में किसके सम्मान में महिलाएं प्रथक प्रतियोगिताओं में सामिल हुई थी In whose honor were women included in separated competition at the Olympic Games played in Olympia तो इसके option है देव जीूस, देवी हेरा, देव अपोलो या इन में से कोई नहीं तो इसका साही answer है option B, देवी हेरा उलम्पिया में खेले गए Olympic खेलों में महिलाएं देवी हेरा के सम्मान में प्रतियोगिताओं में सामिल होती थी Next Greek भासा में athlete का अर्थ है Athlete in Greek means तो इसके option है नगर राज, मुद्रार जक, पुरुसकार का अकांची या दौर तो इसका सही answer है option C, पुरुसकार का अकांची कुछ प्रतियोगिताओं में आपको मुद्रा अर्जक भी इसका answer मिल सकता है लेकिन Greek भासा में इसका अर्थ होता है One, who, compete for prize तो इसलिए इसका सही answer होगा पुरुसकार का अकांची वो इनसान जो पुरुसकार के लिए prize के लिए खेलता है उसे athlete कहते हैं कहीं कहीं पे आपको मुद्रा अर्जक भी answer मिल सकता है तो इसको लेकि आपको घबराना नहीं है दोनों ही answer होते हैं अलग-अलग exam की answer की में ये possible है next किस olympic खेल में यह पता लगा कि बहतर प्रदर्शन के लिए नसीली दवाओं का शेवन किया जा रहा है in which olympic games or did you find out that drugs are being used for better performance तो इसके option है नाइटीन सिस्टी रूम, 1988 सियोल, 1992 बार्सिलोना या 1996 अटलांटा तो इसका सही answer है option A 1960 रूम 1960 जो olympics रूम में हुए थे उसमें ही पता लगा था कि नसीली दवाओं का सेवन करके बहतर प्रदर्शन किया जा सकता है तो इसका सही answer होगा option A next प्राचीन काल में तच सिला किसके लिए प्रशिद्य था वाट वाज तच सिला फेमस फॉर इन एसियन टाइम तो इसके option है छदम युद्ध अश्वा रोहन धनुर विद्याप से छणिया रतों की दोड़ की प्रत्योगिता तच सिला अपने धनुर विद्याप से छण के लिए जाना जाता था इसलिए इसका सही answer होगा option C next यंग मैन किस्चन एसोशेशन साइक सिच्छा महाविद्याले चन्नई की स्थापना कब हुई वैन वाज दा यंग मैन किस्चन एसोशेशन कॉलेज ओफ फिजिकल एजुकेशन चन्नई स्थेबलाइज़ड तो इसके option है 1914 1896 1920 1924 तो यंग मैन किस्चन एसोशेशन सारी एक सिच्चा महाविद्याले चन्नई के प्रथम प्रधान आचारिक कौन थे फिजिकल एजुकेशन चन्नई तो इसके option है जिवडी सोन्दी एससी बग बेपी कौपरटिन या सी ए बुचर तो इसका सही अंसर है option B एससी बग एससी बग वाई एजुकेशन मदरास जिसको की 1920 में बनाय गया था इसके पहले प्रधानाचा यानि फर्ष्ट प्रिंस्पल थे next ओलंपिक छले क्या संकेत देते हैं what do the Olympic ring indicates तो आपने ओलंपिक के छले जो पांच छले होते हैं अलग-अलग करके उनका क्या संकेत होता है ये बताना है तो इसके option है पांच महादियूप, पांच नदिया, पांच देश या पांच परवत तो इसका सही अंसर है option A पांच महादियूप ओलंपिक के छले पांच महादियूपों को दरसाते हैं next फिलिपडीज था फिलिपडीज वाज तो फिलिपडीज कौन थे एथिन्स वासी प्रतीक स्पाल्टा वासी ग्रीक रोमन वासी इन में से कोई नहीं तो इसका सही अंसर है option A एथिन्स वासी प्रतीक फिलिपडीज एथिन्स वासी प्रतीक था next चिकित्सी व्यायाम का पुरोधा कौन था who was the pioneer of medical exercises तो इसके option है रूशो, गेस्टॉल्ड, अरस्तू या हिप्पोक्रेट्स तो इसका सही अंसर है option D हिप्पोक्रेट्स medical exercise यानि चिकित्स की व्यायाम के पुरोधा या pioneer हिप्पोक्रेट्स थे next किस वर्ष सीत कालीन ओलंपिक खेल पहली बार खेले गए in which year वर्ष विंटर ओलंपिक गेंस first held तो इसके option है 1923, 1924, 1925 और 1926 तो पहले बिंटर ओलंपिक कब हुए थे तो इसका सही अंसर है option B 1924 पहले बिंटर ओलंपिक चैमुनिक्स ट्रांस में 25 जनवरी से 5 फर्वरी 1924 तक हुए थे next ओलंपिक धज पहली बार कब और कहां उप्योग में लाया गया when and where was the ओलंपिक flag first used तो इसके option है 1996 Athens 1996 Atlanta 1920 एंटर ओलंपिक या इन में से कोई नहीं तो इसका सही अंसर ज्यादा तर लोगों को पता होगा अगर नहीं पता है तो इसका सही अंसर है option C 1920 एंटवर्प 1920 एंटवर्प ओलंपिक में पहली बार दज को फहराय गया था next भारती ओलंपिक संग की स्थापना कब हुई वेन वाज इंडियन ओलंपिक एक्सोशियेशन इस्टेबलाइजड तो इसके option है 1927, 1928, 1929 या 1930 तो इसका सही अंसर है option A 1927 भारती ओलंपिक संग यानि आई ओए की स्थापना 1927 में हुई थी और इसके पहले चेर्मेन या पहले प्रेसिडेंट थे सर दोराब जी प्राटा और इन ही को इसको बनाने का श्री भी जाता है next अंतराश्टी ओलंपिक संगी का मुख्याले कहा है वेर इस दे हेड़कॉर्टर आफ इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी तो इसके ओप्शन है सही तो राज अमेरिका, लंदन, स्विजर लैंड या फिर जर्मनी तो इसका सही अंसर है ओप्शन सी, स्विजर लैंड अंतराश्टी ओलंपिक संग का कार्याल है लौसाने, स्विजर लैंड में इस्थित है और IOC की स्थापना 1894 में हुई थी ये डेट्स और ये जगे आप जरूर याद रखें ये आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है और ये बहुत से एक्जाम में हर बार पूछा जाता है ये क्वेस्चन नेक्स्ट ग्रिसम कालीन ओलंपिक खेलों की अवधी क्या है तो इसके आप्शन है 16 दिन, 17 दिन, 18 दिन या 19 दिन तो इसका सही अंसर है आप्शन ए 16 दिन ग्रिसम कालीन यानि समर अलंपिक गेम्स 16 दिन की अवधी तक होते हैं पहली बार 16 दिन के जो अलंपिक हुए थे ये पहली बार 1928 जो एमस्टर्डम में हुए थे तब सुरू किये गए थे 1928 का अलंपिक पहली बार 16 दिन का अलंपिक हुआ था आज के वीडियो में इतना ही अगर आपको मारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और वीडियो को जदा से ज़़ाद शेयर करें ताकि या हाज जोतमन तक पहुं सके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद दोस्तों अगले वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए जैहिन